नमस्कार मैं हूँ विज्या और आप देख रहे हैं फिल्मी वीट सल्मान खान की भारत से 83 क्रिकेट वर्ड कब विजय का भी है कनेक्शिट क्या है ये खबर आई आपको बताते हैं फिल्म एक्टर सल्मान खान की मच अवेटेट फिल्म भारत का ट्रेलर जारी कर दिया गया है इस फिल्म में सल्मान खान भारत की स्वतंतरता के साथ उनकी कहानी भी इस फिल्म में दर्शाएंगे फिल्म का ट्विलर जारी कर दिया गया है और इसे काफी पसंद किया जा रहा है सोर्सिस की माने तो फिल्म में सत्तर वर्षों की भारत यानि की सलमान खान की यात्रा के दौरान विश्व कप क्रिकेट में विस्ट इंडीस को हराने की कहानी भी बताई जाएगी गौर तलवे की सन 1983 में कपिल देव की अगवानी में भारती क्रुकेट टीम ने विस्ट इंडीस को तीसरी बार विश्व कप जीतने से रोग दिया था इस विश्व पर कबीर खान रनबीर सिंग को लेकर एक फिल्म भी बना रही है जिसका नाम 83 रखा गया है फिल्म भारत में उस विश्व कब विजय का भी जिक्र होगा इतना ही नहीं सोर्सिस की माने तो फिल्म में भारत के वैश्वी करण के लिए दरवाजे खोलने की गाथा को भी दर्शाय जाएगा सल्मान खान के फिल्म में ये भी दर्शाय जाएगा कि किस प्रकार भारत की अलग-अलग परिस्थितियों के कारण उनके जीवन में भी उतार चड़ावाया था इस फिल्म में केट्रीना कैफ का रूल बहुत ही एहम है इसके अलावा तब्वो और देशा पार्टनी भी एक एहम रोल में है इस फिल्म का रिदेशन अली अबाद जफर ने किया है ये फिल्म येत के मौके पर रिलीज हो रही है फिल्म के ट्रेलर में सल्मान खान को अलग-अलग लुक्स में देखा जा सकता है मैडम कट्रीना के साथ सल्मान खान की जोड़ी शांदार नज़र आ रही है तो वहीं दिशा पाटनी भी एक शांदार लुक में नज़र आ रही है तो वहीं पर सुनेल ग्रोवर भी बहतरी नज़र आ रही है भारत के ट्रेलर में कुल मिलाकर भारत का ट्रेलर बहुत ही शानदार है भारत के ट्रेलर को देखकर लोगों को फिल्म का बेसबरी से इंतिजार है फिलहाल भारत से जुड़ी हुई ये एक नई ख़बर कि इसका कनेक्शन 83 ये वर्ल्ड कप क्रिकेट से है फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही